और खान एवं गौपालन मंत्री Pramod Jain Bhaya का बेहतर टीम वर्क अब उनके विभाग के कामकाज में भी नजर आने लगा है। प्रदेश में गौवंश को सुरक्षित रखने के लिए पंचायत गौशाला योजना शुरू की गई है। इससे पहले भी नंदी गौशाला योजना शुरू की गई थी। वहीं खान महकमे में भी बेहतर तालमेल के साथ मेजर मिनरल के ब्लॉक की नीलामी में विभाग ने इतिहास रचा है और अब रिफाइनरी की प्रगति में भी तेजी दिखाई दे रही है। ब्यूरो चीफ निर्मल तिवारी ने की Pramod Jain Bhaya से खास बातचीत। उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनवाते हैं आपको।
हमारे साथ इस समय मौजूद हैं खान एवं गोपालन मंत्री Pramod Jain Bhaya. भाया जी और उनका पूरा परिवार गौ सेवा को लेकर शुरू से प्रतिबद्ध रहा है। और संयोग देखिए कि जब मंत्रिमंडल में शामिल इनको किया गया तो उस दौरान भी खान विभाग के साथ साथ जो महत्वपूर्ण था वो गोपालन विभाग भी आपको दिया गया। भाया जी, जिस तरह से पहले तो आपने नंदी गौशाला योजना शुरू की थी आपके आने के बाद, और अब ये ग्राम पंचायत गौशाला किस तरह की योजना है और कैसे एग्जीक्यूट कर रहे हैं इसको?
हमारी जो धार्मिक भावना है कि गौ माता में सभी देव देवताओं का वास है, उन्हीं को मद्देनजर रखते हुए हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी ने हमेशा गौ संवर्धन के ऊपर पूरा ध्यान दिया है। Rajasthan पहला राज्य है जहाँ पर मुख्यमंत्री जी जब पिछली बार मुख्यमंत्री थे तब उन्होंने अनुदान चालू किया गौशालाओं पे, और इस सरकार बनने के बाद में हमने एक गोरक्षा सम्मेलन किया। Rajasthan के इतिहास में पहली बार गोपालन विभाग के माध्यम से मुख्यमंत्री जी के मुख्य आतिथ्य में, और उसमें जो लगभग Rajasthan के हजारों गौशालाओं के प्रतिनिधि, लगभग सात आठ हज़ार प्रतिनिधियों ने भाग लिया, और उन्होंने जो मांगे रखी थी कि गौशाला में महंगाई हो गई, अनुदान बढ़ाया जाए, गौशालाओं के अनुदान की प्रक्रिया जो पिछली सरकार ने बहुत जटिल बना रखी है, उससे हमको ऐसा महसूस होता है कि हम ए, कोई गलत काम कर रहे हों, उन प्रक्रियाओं को सरल किया जाए, नंदी गौशाला योजना लागू की जाए, ग्राम पंचायत योजना लागू की जाए। तो उनके सुझावों को मद्देनजर रखते हुए मुख्यमंत्री जी ने जो हमको निर्देश दिए, मुख्यमंत्री जी के निर्देश की पालना में गोपालन विभाग के द्वारा पहले अनुदान बढ़ाने का काम किया गया। जो पहले सोलह रुपये था छोटे पशु पे, उसको बीस रुपये किया, जो बत्तीस रुपये था उसको बढ़ा के चालीस रुपये किया।
ग्राम पंचायत गौशाला जो आपने जो योजना लेकर के आ रहे हैं, इसमें कितनी ग्राम पंचायतें जुड़ेंगी प्रारंभ में? क्या ये चरणबद्ध तरीके से इसको पूरी योजना को लागू किया जाएगा, और योजना में जो वित्त पोषण होगा योजना का किस तरह से होगा? जो खोलने वाला तो कितनी राशि देगा और सरकार या आपके विभाग की तरफ से कितनी राशि उसको दी जाएगी?
मैं हमारे यहाँ Rajasthan में ग्यारह हज़ार से ऊपर ग्राम पंचायतें हैं और कोई भी बड़ी योजना होती है तो वो चरणबद्ध तरीके से लागू होती है। इसमें जो योजना बनाई है बहुत ही व्यवहारिक बनाई है। इसमें जो संस्था जिसका अप्लाई करेगी उसके पास पाँच बीघा ज़मीन होना आवश्यक है, और अगर उसके पास ज़मीन नहीं है और वहाँ उस उसके क्षेत्र में कोई सिवायचक ज़मीन है तो उसको प्राथमिकता से सरकार उस संस्था को आवंटन करेगी और इसमें उसकी यूनिट कॉस्ट एक करोड़ रुपए आंकी गई है। नब्बे लाख रुपए गोपालन विभाग देगा बनाने के लिए, दस परसेंट राशि संस्था को लगानी होगी और जो नब्बे लाख रुपए देगा उसमें चारे का गोडाउन, गायों के शेड, उनकी पानी की खेल, चारे की खेल, ट्यूबवेल, जो एक गौशाला के लिए जो एक नेसेसरी होता है वो सब चीज़ें उसमें प्रोविज़न की गई हैं। साथ ही जिस दिन से वो गौशाला चालू होगी उसी दिन से नौ महीने का अनुदान उसके संचालन के लिए दिया जाएगा। ये अनुदान पहले छः महीने था। मुख्यमंत्री जी ने अभी एक संतों का समारोह था जयपुर, उस संतों की मांगों को मद्देनज़र रखते हुए, हमारे साधु संत पूजनीय होते हैं, उनकी भावनाओं को मद्देनज़र रखते हुए मुख्यमंत्री जी ने इस अनुदान को छः महीने से बढ़ाकर नौ महीने किया। तो जो ग्राम पंचायत गौशाला योजना, उसके पीछे जो मुख्यमंत्री जी का सोच है वो यही है कि एक तो हमारी जो धार्मिक भावना है कि गोवंश में सभी देव देवताओं का वास है, नंदी को हम शिवालय में पूजते हैं, लेकिन आज जो गोवंश के जो हालात हैं वो आपसे हमसे छिपे हुए नहीं हैं। तो उनका सही संवर्धन हो, किसान जो परेशान होते हैं उनको भी उससे मुक्ति मिले, साथ ही रोडों पर जो एक्सीडेंट होते हैं, जानवरों की भी मौत, गोवंशों की मौत होती है और कई बेचारे लोगों की भी अकाल मौत होती है, तो उससे भी मुक्ति मिले। इन सब भावनाओं को मद्देनजर रखते हुए ही ये गौशालाओं पे इतना फोकस हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी ने किया है।
भाई जी, अभी चूंकि विधानसभा सत्र भी चल रहा है, आपके पास तो और भी महत्वपूर्ण विभाग हैं, खान विभाग भी आपके पास है, पेट्रोलियम विभाग है, किस स्तर पर तैयारियां, क्यों नवाचार इन विभागों में देखने को मिलेगा? रिफाइनरी भी समय से पूरी हो, इस तरह की कोई मॉनिटरिंग की क्या किस तरह की व्यवस्था है?
रिफाइनरी की मॉनिटरिंग खुद मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, बराबर बार बार समीक्षा बैठक करते हैं, उसमें एचपीसीएल कंपनी वाले, हमारे पेट्रोलियम विभाग वाले सभी अधिकारी उसमें रहते हैं। लेकिन कोरोना महामारी के कारण जो दो साल जो खराब हुए उससे वो काम डिले हुआ, नहीं तो जो टारगेट था कि वर्ष 2023 के अंदर अंदर रिफाइनरी शुरू हो जाए, उस ही गति से वहाँ पर काम चल रहा था। लेकिन प्राकृतिक आपदा है, उसमें किसी का बस चलता नहीं है, उस कारण से वो काम डिले ज़रूर हुआ है। माइनिंग सेक्टर की आपने बात की तो माइनिंग सेक्टर में भी हमने कई नवाचार किए हैं और कई शिथिलताएं उसमें, जो पहले भारतीय जनता पार्टी के समय जो नियम और उपनियम बने थे उसमें जो काफ़ी जटिलताएं थी और उससे माइनिंग विभाग एकदम जाम सा हो गया था और जो माइनिंग व्यवसाय अपने आप को असहाय महसूस करने लगे थे, तो उसमें भी हमने बहुत शिथिलताएं जारी की हैं और उसी का परिणाम है कि रेवेन्यू हमारी बहुत बढ़ी। हमने प्रधान खनिज के कई नए नए ब्लॉकों को चिन्हित करके उनका ऑक्शन किया और अभी हमारी जो भूवैज्ञानिक विंग है अभी और युद्ध स्तर पर लगी हुई है। अभी हम कई और बड़े ब्लॉकों की नीलामी निकालने वाले हैं और इसी तरीके से अप्रधान खनिज में भी हमने एक रिकॉर्ड कायम किया है ऑक्शन करने में, ताकि वैध खनिज खनिज का बढ़ावा हो और अवैध खनिज की कमी हो।
ग्राम पंचायत गौशालाओं से निश्चित तौर पर गौवंश को लाभ होगा और जिस तरह से लगातार माइंस और पेट्रोलियम विभाग में भी अगर सीधे तौर पर बात करें तो नया राजस्व के नए कीर्तिमान रचित किए गए हैं। पिछले वित्त वर्ष में मात्र सात जो थे मेजर मिनरल के ब्लॉक्स उनको नीलाम किया गया था, लेकिन इस बार तो वित्त वर्ष समाप्त होने से पहले आठ मेजर मिनरल के जो ब्लॉक्स हैं उनको नीलाम किया जा चुका है। कुल मिला के कहा जा सकता है कि प्रमोद जैन भाया के हाथ में दोनों विभागों की कमान है और बहुत ही सुरक्षित और बहुत ही तरीके से, बहुत टीम वर्क के साथ दोनों विभाग आगे बढ़ रहे हैं। कैमरा पर्सन गिरीश के साथ Nirmal Tiwari, first India news, Jaipur.